Hello students, चलिए स्टार्ट करते हैं class 8th का चैप्टर फर्स्ट rational number. हम इस वीडियो के अंदर सबसे पहले इस चैप्टर का बेसिक introduction करेंगे, उसकी प्रॉपर्टीज़ देखेंगे, कौन-कौन सी प्रॉपर्टीज़ इस चैप्टर के अंदर यूज होंगी और किस तरीके से उनको हम यूज करेंगे। अगर आपने इस introduction को बहुत अच्छे से क्लियर कर लिया तो आपकी जो एक्सरसाइजेज हैं चैप्टर फर्स्ट की, बहुत ईजिली आप उनको सोल्व आउट कर पाएंगे। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले देखते हैं हम rational number. Rational number होते क्या हैं? The number which are in the form of P by Q. वो नंबर जिनको हम P by Q की फॉर्म में राइट डाउन कर सकते हों, उन नंबर्स को कहते हैं rational number. अब यहाँ पे लिखते टाइम दो कंडीशंस होनी ज़रूरी होती हैं। पहली कंडीशन है हमारी कि जो P और Q होते हैं, न्यूमरेटर और डिनोमिनेटर दोनों इंटीजर वैल्यू होनी ज़रूरी होती हैं। दूसरी कंडीशन क्या होती है कि Q जो है वो नॉट इक्वल टू जीरो होना चाहिए हमारा। Q की वैल्यू कभी भी जीरो नहीं हो सकती। अब इसके लिए हम एग्जाम्पल लेके चलते हैं। जैसे मान लिया मैंने ले लिया टू बाई थ्री, ठीक है। अब इसको मैंने क्या लिख दिया, p by Q की फॉर्म में लिख दिया, या फिर और क्या कर दूं मैं, जैसे सिक्स बाई फोर लिख दिया, या फिर और नंबर ले लूं मैं कोई फाइव बाई फोर लिख दिया। इस तरीके से देखो p by Q की फॉर्म में हम इसको राइट डाउन कर रहे हैं, तो यहाँ पे ये क्या कहलाएंगे हमारे rational number. अब अगर मैं बात करूं कि जीरो की, क्या जीरो rational number है? हाँ है, क्योंकि जीरो को भी हम क्या लिख सकते हैं, जीरो बाई वन लिख सकते हैं। तो ये भी क्या हो गया, p by Q की फॉर्म में हो गया, ठीक है। अगर मैं कहूं कि आपको वन बाई जीरो, ये हमारा rational number नहीं होगा। क्यों नहीं होगा? क्योंकि मैंने अभी अभी बताया है कि डिनोमिनेटर कभी भी जीरो नहीं हो सकता। अगर डिनोमिनेटर जीरो हो जाता है किसी भी नंबर को डिवाइड करते टाइम, जैसे मान लिया वन बाई जीरो हो गया, या फिर फाइव बाई जीरो हो गया, या फिर सेवन बाई जीरो हो गया, कुछ भी हो गया, इन सब का आंसर जो आएगा वो क्या आएगा, इन्फिनिटी। इन्फिनिटी का मतलब यहाँ पे क्या हो जाता है हमारा, नॉट डिफाइंड, मतलब हम उसको डिफाइन ही नहीं कर सकते, वो वैल्यू आएगी, हमें पता ही नहीं उस वैल्यू का। तो जिस वैल्यू को हम कैलकुलेट ही नहीं कर सकते तो उसको हम rational number कह ही नहीं सकते, ठीक है। तो किसी भी नंबर को अगर जीरो से डिवाइड करते हैं तो हमेशा उसका आंसर आता है इन्फिनिटी। जीरो से डिवीजन पॉसिबल नहीं होती है, इसीलिए हम यहाँ पे कहते हैं कि वो उसका आंसर क्या आ गया हमारा, नॉट डिफाइंड। तो आपको यहाँ पे rational number का पता चल गया है क्या होते हैं। अब जैसे आपको बोल दूं कि मैं टू rational number है या नहीं है, है, क्योंकि इसको टू को हम टू बाई वन की फॉर्म में लिख सकते हैं, तो ये भी क्या हो गया हमारा, p बाई क्यू की फॉर्म होगी। तो ये हमारे rational number का नंबर कहलाएंगे, ठीक है। अब अगर मान लिया पे आपको कोई पूछ ले कि फाइव बाई जीरो कई बार आंसर बोल दे कि इसका आंसर जीरो आएगा, वन आएगा या इन्फिनिटी आएगा, तो बच्चे क्या बोलते हैं, कई तो बोलेंगे जीरो आएगा सर, कई बोलेंगे वन आएगा, इन्फिनिटी तो बहुत कम बच्चों को पता होता है। तो जीरो भी गलत है और वन भी गलत है हमारा। तो इसका आंसर किसी भी नंबर को जीरो से डिवाइड करते हैं तो ऑलवेज क्या आता है हमारा, इन्फिनिटी। आई होप आपको rational number अच्छे से पता चल गया है कि क्या होता है rational number. नेक्स्ट बात करेंगे हम यहाँ पे अपनी रियल नंबर किनको कहते हैं, क्योंकि ये नंबर्स जो मैं बता रहा हूँ real number, natural number, whole numbers, ये बच्चों को ट्वेल्थ Class तक चले जाते हैं, उनको क्लियर होते ही नहीं है कि ये होते क्या हैं। तो कैसे याद रखने हैं, कैसे आपको समझ में आएंगी, वो चीज़ ध्यान से देखो एक बार। अब यहाँ पे क्या है, रियल नंबर्स क्या होते हैं, number which we can represent on number line. जिस नंबर को हम नंबर लाइन के ऊपर रिप्रेजेंट कर सकते हैं उस नंबर को हम रियल नंबर कहेंगे। अब नंबर लाइन क्या होती है हमारी, एक स्ट्रेट लाइन होती है जिस पे क्या होती है, mid value zero, right side value जो होती है पॉजिटिव वैल्यूज होती हैं हमारी इस तरीके से, और लेफ्ट साइड जो होती है वो नेगेटिव वैल्यूज होती हैं। तो जिस नंबर को हम इसके ऊपर ड्रॉ कर सकते हैं, मार्क कर सकते हैं, उसी को हम क्या बोल देंगे, रियल नंबर। या वो पॉजिटिव नंबर भी हो सकता है, नेगेटिव भी हो सकता है, rational number भी हो सकता है। तो उन सबको हम क्या कहेंगे, रियल नंबर कहेंगे। ठीक है, नेक्स्ट बात करते हैं अपनी नेचुरल नंबर की, कि नेचुरल नंबर किन को बोलेंगे। हमारे नेचुरल नंबर वो नंबर होते हैं जिसके अंदर क्या होता है, group of all positive numbers, सारे के सारे पॉजिटिव नंबर्स जिसके अंदर इंक्लूड होते हैं उनको हम क्या कहते हैं, नेचुरल नंबर बोलते हैं। और ये जो सेट होता है वो किस चीज़ का होता है हमारा, नेचुरल नंबर को हम कैपिटल एन से डिनोट करते हैं। और इसके अंदर जो वैल्यूज आती है वो क्या आती है, one two three four up to infinity. मतलब इस तरीके से वैल्यूज डालते चले जाएंगे, उन सभी पॉजिटिव वैल्यूज के सेट को क्या कहेंगे हमें, नेचुरल नंबर बोलेंगे। सिमिलरली होता है हमारा होल नंबर। होल नंबर किसको कहते हैं, जो हमारे नेचुरल नंबर्स हैं उनके साथ अगर हम जीरो को भी इंक्लूड कर दें, होल मतलब क्या होता है, सारे नंबर्स। तो यहाँ पे भी क्या हो जाएगी हमारी, होल नंबर्स को हम रिप्रेजेंट करते हैं कैपिटल डब्ल्यू से। इसके अंदर क्या आ जाएगा, zero one two three four up to infinity. जिसके अंदर जीरो भी इंक्लूड हो जाए वो क्या कहलाएंगे, होल नंबर्स। जिसके अंदर जीरो इंक्लूड ना हो वो क्या कहलाएंगे हमारे नेचुरल नंबर्स। अब लास्ट बात करते हैं इंटीजर्स की। इंटीजर्स क्या होते हैं हमारे, जो भी हमारे होल नंबर्स हैं ये सारे क्या हैं, पॉजिटिव, इनके साथ नेगेटिव वैल्यूज को भी हम क्या कर दें, यूज कर लें, तो वो क्या कहलाएंगे हमारे इंटीजर्स। इंटीजर्स को रिप्रेजेंट करते हैं कैपिटल जेड से। तो यहाँ पे वैल्यू क्या आ जाएंगे हमारी, zero plus minus one, plus minus two, plus minus three, इस तरीके से जो वैल्यूज होंगी हमारी पॉजिटिव और नेगेटिव, उन सबको क्या बोलेंगे हम, इंटीजर्स बोलेंगे। I hope ये चीज़ें आपको अच्छे से क्लियर हो गई हैं। नेचुरल नंबर क्या है, होल नंबर क्या है, रियल नंबर क्या है, इंटीजर क्या है और हमारा rational number क्या है, ये चीज़ें आपको क्लियर हो चुकी हैं। अब आपको मैं एक चीज़ और बता दूं कि rational number के साथ साथ हम इरेशनल नंबर भी मैं आपको बता दूं कि इरेशनल नंबर कौन से होते हैं। इरेशनल नंबर वो नंबर होते हैं जिनको हम p by Q की फॉर्म में राइट डाउन नहीं कर सकते, मतलब उनको p by Q की फॉर्म में नहीं लिख सकते। अब p by Q लिखते टाइम हमने क्या देखा था कि p और q क्या होने चाहिए rational number में, इंटीजर हो, वो होनी चाहिए वैल्यू, क्या वैल्यू होनी चाहिए, इंटीजर्स। अगर मैं आपको बोल दूं कि रूट थ्री बाई टू क्या rational number है, नहीं है, क्योंकि रूट थ्री बाई टू को हम यहाँ पे देखो ये क्या है, p by Q की फॉर्म में है वैसे से, बट यहाँ पे p क्या है हमारा, इंटीजर नहीं है, ये रूट की फॉर्म में है। तो रूट वाली टर्म्स जो भी होती है वो सारी क्या कहलाती है हमारी, इरेशनल नंबर। और दूसरी जो होती है एक पाई वर्ड होता है, पाई की वैल्यू होती है हमारी थ्री पॉइंट वन फोर, आगे इस तरीके से चलती रहती है, बहुत बड़ी वैल्यू होती है, नॉन टर्मिनेटिंग होती है, मतलब कभी खत्म ही नहीं हो सकती। तो पाई भी क्या होता है हमारा, इरेशनल नंबर होता है। I hope यहाँ तक आपको क्लियर हो गया है। नेक्स्ट बात करते हैं इस चैप्टर की प्रॉपर्टीज की। जो सबसे पहली प्रॉपर्टी आती है वो होती है हमारी क्लोजर प्रॉपर्टी। अब इस क्लोजर प्रॉपर्टी का मतलब क्या है, इसके अकॉर्डिंग क्या है कि अगर हम दो rational number को ऐड करते हैं, अब rational number किस फॉर्म में हो सकता है, ए बाई बी प्लस में सी बाई डी, ठीक है, मतलब पी बाई क्यू की फॉर्म में हो गया। ऐसा कंपलसरी नहीं है कि पी बाई क्यू ही लिखना है, आप ए बाई बी भी लिख सकते हो, सी बाई डी भी लिख सकते हो, ई बाई एफ भी लिख सकते हो। तो जो इस फॉर्म में लिखा जाता है वो क्या कहलाता है हमारा rational number. तो क्लोजर प्रॉपर्टी के अकॉर्डिंग अगर हम कोई दो rational number को ऐड करते हैं तो उसका सम क्या आना चाहिए हमारा, rational number आना चाहिए, उसको कहते हैं हम क्लोजर प्रॉपर्टी। अब हम चेक करेंगे कि क्लोजर प्रॉपर्टी को हम क्या एडिशन, सब्ट्रैक्शन, मल्टीप्लिकेशन और डिवीजन पे अप्लाई कर सकते हैं या नहीं कर सकते हैं। तो सबसे पहले चेक करेंगे हम एडिशन पे कि क्या हम एडिशन पे हम क्लोजर प्रॉपर्टी को यूज कर सकते हैं। इसका मतलब क्या है, अगर कोई दो नंबर लेते हैं हम ए बाई बी प्लस में सी बाई डी, वो क्या आना चाहिए हमारा, rational number आना चाहिए। अगर rational number आ जाता है तो एडिशन प्रॉपर्टी पे क्लोजर प्रॉपर्टी हम अप्लाई कर सकते हैं। जैसे मान लिया यहाँ पे ले लेते हैं हम कोई भी वैल्यू टू बाई थ्री प्लस में यहाँ पे वन बाई थ्री, दोनों क्या है rational number, इनको ऐड करते हैं तो क्या आता है हमारा एलसीएम कितना आ गया थ्री, ऊपर क्या आ गया टू, प्लस में थ्री से थ्री कैंसिल आउट वन, तो ये क्या आ गया थ्री बाई थ्री, थ्री से थ्री कैंसिल आउट तो मतलब क्या आ गया वन, और वन को हम वन बाई वन की फॉर्म में लिख सकते हैं, तो ये क्या आ गया हमारा rational number. इसका मतलब क्या हुआ कि हम एडिशन प्रॉपर्टी पे एडिशन में क्लोजर प्रॉपर्टी को यूज कर सकते हैं। अब बात करते हैं सब्ट्रैक्शन में कि अगर दो नंबर्स को, दो rational number को अगर हम सब्ट्रैक्ट कर दें, मतलब A by B minus C by D, क्या वो rational number आएगा? अगर rational number आ जाता है तो मतलब क्लोजर प्रॉपर्टी को हम सब्ट्रैक्शन में भी यूज कर सकते हैं। एग्जाम्पल ले लेते हैं यहाँ पे, जैसे three by five minus one by two, इसको सब्ट्रैक्ट करना है, तो यहाँ पे क्या कर लिया हमने, मान लिया एलसीएम आ गया इनका, यहाँ पे फाइव और टू का टेन एलसीएम, फाइव टू जा टेन, टू थ्री जा सिक्स, माइनस में टू फाइव जा टेन, फाइव वन जा फाइव, तो वैल्यू जो आ गई वो क्या आ गई वन बाई टेन। अब ये भी क्या है हमारा rational number, तो हम क्लोजर प्रॉपर्टी को सब्ट्रैक्शन के अंदर यूज कर सकते हैं। नेक्स्ट बात करेंगे थर्ड मल्टीप्लीकेशन पे। क्या हम मल्टीप्लीकेशन पे क्लोजर प्रॉपर्टी को यूज कर सकते हैं, वो भी देखेंगे। इसका मतलब A by B multiply C by D is equal to किसके होना चाहिए, हमारा rational number आना चाहिए। तो यहाँ पे देखते हैं हम एग्जाम्पल लेके क्या rational number आता है, टू बाई फोर या two by five multiply one by four, ये दोनों वैल्यूज हैं, दोनों rational number है, मल्टीप्लाई करते हैं टू वन जा टू, टू टू जा फोर, तो यहाँ पे वैल्यू क्या आ गई वन बाई फाइव टू जा टेन, तो ये क्या आ गया वन बाई टेन, ये भी क्या है rational number. तो मल्टीप्लीकेशन पे भी हम क्या कर सकते हैं, क्लोजर प्रॉपर्टी को यूज कर सकते हैं। लास्ट देखेंगे हम डिवीजन पे, क्या हम डिवीजन पे इसको यूज कर सकते हैं, चलिए देखते हैं। डिवीजन का मतलब क्या है, A by B divide C by D, ठीक है। तो यहाँ पे क्या है, एक कंडीशन आपको याद रखनी है, क्योंकि ए बाय बी डिवाइड किससे कर रहे हैं, सी और डी से। अभी हमने स्टार्टिंग में पढ़ा था कि जो डिनोमिनेटर है वो कभी भी जीरो नहीं होना चाहिए, तो सी और डी क्या है हमारे डिनोमिनेटर, तो सी और D never be equal to zero होने चाहिए, ये कंडीशन मस्ट है। अगर सी और डी जीरो हो जाएंगे तो वहां पे क्लोजर प्रॉपर्टी को हम यूज नहीं कर पाएंगे। अदरवाइज चेक करते हैं A by B divide by C by D, क्या हम यूज कर पाएंगे। ए बाई बी का मतलब मान लिया रेशो ले ली हमने फाइव बाई फोर, डिवाइड करते हैं मान लिया इसको थ्री बाई टू से, ठीक है। तो इसको क्या लिख सकते हैं हम, फाइव बाई फोर अपॉन में थ्री बाई टू। इसको आगे कैसे सिंप्लीफाई करेंगे, फाइव बाई फोर इसको ऊपर लेके जाएंगे तो रेसिप्रोकल हो जाएगा टू बाई थ्री। तो यहाँ पे क्या आ गया, फाइव टू जा टेन अपॉन में फोर थ्री जा ट्वेल्व। तो ये भी क्या आया हमारा एक rational number. तो डिवीजन के ऊपर भी हम क्या कर सकते हैं, क्लोजर प्रॉपर्टी को यूज कर सकते हैं। I hope आपको क्लोजर प्रॉपर्टी चारों केस में अच्छे से समझ में आ गई होगी। अब बात करते हैं कम्यूटेटिव प्रॉपर्टी की। सेकंड प्रॉपर्टी होती है हमारी कम्यूटेटिव प्रॉपर्टी। इसका मतलब क्या होता है, अगर हम किसी दो नंबर को ऐड करते हैं ए प्लस बी, वो इक्वल टू किसके होगा, बी प्लस ए के। ये होती है हमारी कम्यूटेटिव प्रॉपर्टी। अब हम rational number के ऊपर चेक कर रहे हैं तो हमें क्या चेक करना है कि ए बाय बी प्लस में C by D always equal to होना चाहिए किसका, सी बाय डी प्लस में ए बाय बी के। सिमिलरली हम यहाँ पे क्या चेक करेंगे, एडिशन पे, सब्ट्रैक्शन पे, मल्टीप्लिकेशन और डिवीजन पे। तो सबसे पहले देखते हैं जल्दी से एडिशन पे। क्या एडिशन पे हमारी कम्यूटेटिव प्रॉपर्टी अप्लाई होती है, तो मतलब क्या है, ए बाय बी प्लस में C by D equal to होना चाहिए किसके, सी बाय डी प्लस में ए बाय बी के। अगर ये इक्वल आ जाते हैं तो हम एडिशन पे कम्यूटेटिव प्रॉपर्टी अप्लाई कर सकते हैं। तो यहाँ पे कोई भी जल्दी से फ्रैक्शन वैल्यू ले लेते हैं, जैसे one by two plus one by three, ये rational number हो गए, इज इक्वल टू यहाँ पे क्या होना चाहिए, one by three plus one by two. LCM कितना आ गया इसका, सिक्स, टू थ्री जा सिक्स, थ्री वन जा थ्री, प्लस में यहाँ पे टू इज इक्वल टू, यहाँ पे एलसीएम कितना आ गया सिक्स, थ्री टू जा सिक्स, टू वन जा टू, प्लस में थ्री, थ्री और टू क्या आ गया हमारा यहाँ पे फाइव बाई सिक्स, यहाँ पे भी क्या आ गया फाइव बाई सिक्स। तो दोनों इक्वल वैल्यूज आ गई, तो एडिशन के ऊपर कम्यूटेटिव प्रॉपर्टी हम अप्लाई कर सकते हैं। सिमिलरली देखते हैं सब्ट्रैक्शन पे, क्या सब्ट्रैक्शन पे हम अप्लाई कर सकते हैं। तो सब्ट्रैक्शन के अंदर अगर चेक करते हैं तो क्या होना चाहिए हमारा, A by B minus C by D equal to किसके होना चाहिए, सी बाई डी माइनस में ए बाई बी। अगर इक्वल आ जाएंगे तो हम यहाँ पे सब्ट्रैक्शन पे भी अप्लाई कर सकते हैं। अब यहाँ पे मान लेते हैं हम example two by five minus यहाँ पे मान लिया थ्री बाई फाइव, इस तरफ मान लेते हैं अब क्या हो जाएगा थ्री बाई फाइव माइनस में टू बाई फाइव। इसको सिंप्लीफाई करते हैं, यहाँ पे एलसीएम क्या आ गया फाइव, यहाँ पे आ गया टू, यहाँ पे आ गया माइनस थ्री। सिमिलरली यहाँ पे एलसीएम क्या आ गया फाइव, फाइव से फाइव कैंसिल आउट, तो यहाँ पे आ गया थ्री माइनस टू। अब टू माइनस थ्री बड़ी वैल्यू क्या है हमारी नेगेटिव, तो माइनस का साइन आएगा, थ्री में से टू गया वन, वन अपॉन फाइव। क्या ये इक्वल आया है इसके? थ्री माइनस टू क्या होगा, वन अपॉन में फाइव। ये नेगेटिव वन बाई फाइव है, ये पॉजिटिव वन बाई फाइव है, तो ये क्या आ गया, नॉट इक्वल टू। तो यहाँ पे हम सब्ट्रैक्शन के अंदर क्लो कम्यूटेटिव प्रॉपर्टी को अप्लाई नहीं कर सकते। आई होप ये चीज़ क्लियर हो गई आपको। अब बात करते हैं अपनी मल्टीप्लिकेशन की। क्या मल्टीप्लिकेशन के अंदर हम जो हमारी कम्यूटेटिव प्रॉपर्टी है उसको यूज कर सकते हैं? तो मतलब A by B multiply C by D equal किसके आना चाहिए, C by D multiply A by B. ठीक है, अब एग्जांपल लेते हैं। यहाँ पे मान लिया two by three multiply one by five equal किसके होना चाहिए, one by five multiply two by three. तो यहाँ पे क्या वैल्यू आ जाती है हमारी, टू वन जा टू अपॉन में फाइव थ्री जा फिफ्टीन इक्वल टू किसके आ गया, टू अपॉन में फाइव थ्री जा फिफ्टीन इक्वल आ गए। तो यहाँ पे मल्टीप्लाई में भी हम क्या कर सकते हैं, कम्यूटेटिव प्रॉपर्टी को अप्लाई कर सकते हैं। सिमिलरली अब चेक करते हैं डिवीजन पे। डिवीजन के अंदर चेक करते हैं तो डिवीजन में क्या होना चाहिए हमारा, A by B divide by C by D equal होना चाहिए किसके, C by D divide by A by B. अब यहाँ पे एग्जांपल ले लेते हैं कोई भी, जैसे one by three divide by two by three equal किसके होना चाहिए, two by three divide by one by three. मतलब यहाँ पे आगे लिया है इसको तो इसको यहाँ पे क्या ले लेंगे पीछे, और जो अब पीछे था उसको आगे, इस तरीके से इंटरचेंज करना है। तो इसको देखो अगर सोल्व करते हैं तो क्या होगा, वन बाई थ्री अपॉन में टू बाई थ्री, ये किसके इक्वल आ जाएगा, देखो इसको सिंप्लीफाई करते हैं तो यहाँ पे वन बाई थ्री मल्टीप्लाई इसको क्या लिख देंगे, थ्री बाई टू, रेसिप्रोकल हो जाएगा। तो थ्री से थ्री कैंसिल आउट, तो वैल्यू क्या आ गई, वन बाई टू आ गई। यहाँ पे राइट हैंड साइड को सोल्व करते हैं, यहाँ पे क्या हो जाएगा, टू बाई थ्री अपॉन में वन बाई थ्री, इसको क्या लिख सकते हैं, two by three multiply three by one, क्योंकि डिनोमिनेटर ऊपर जाके न्यूमरेटर हो जाएगा, थ्री से थ्री कैंसिल आउट, तो टू बाई वन आ गया यहाँ पे। तो टू बाई वन और वन बाई टू इक्वल हैं नहीं हैं, तो क्या लिखेंगे हम यहाँ पे, डिवीजन के अंदर हम कम्यूटेटिव प्रॉपर्टी को अप्लाई नहीं कर सकते। तो मतलब कम्यूटेटिव प्रॉपर्टी को किस पे यूज कर सकते हैं हम, ओनली एडिशन और मल्टीप्लाई पे यूज कर सकते हैं, सब्ट्रैक्शन और डिवीजन पे यूज नहीं करेंगे। आई होप ये आपको अच्छे से क्लियर हो गई है। नेक्स्ट प्रॉपर्टी देखते हैं, एसोसिएटिव प्रॉपर्टी। सबसे पहले देखते हैं कि एसोसिएटिव प्रॉपर्टी होती क्या है। इसका मतलब क्या होता है, अगर मान लिया कोई भी तीन नंबर्स को हम ऐड करते हैं A plus B plus C, और इसको यहाँ पे लिख दिया मैंने A plus B plus C, अगर सबसे पहले क्या करते हैं, ब्रेसेज यूज करते हैं फर्स्ट टू नंबर्स पे, फिर ब्रेसेज यहाँ पे यूज करते हैं लास्ट टू नंबर्स पे, तो इनका सम हमेशा क्या आएगा, इक्वल आएगा। ये होती है हमारी एसोसिएटिव प्रॉपर्टी। अब हमने किस पे चेक करनी है, ये रैशनल नंबर्स के ऊपर चेक करनी है। तो सबसे पहले किस पे चेक करेंगे हम, एडिशन पे। ये आपने खुद एग्जाम्पल लेके चेक करनी है क्योंकि मैंने आपको बता दिया है कि किस तरीके से चेक करते हैं। तो यहाँ पे क्या होना चाहिए, ए बाई बी प्लस में सी बाई डी प्लस में ई बाई एफ, तीन rational number ले लिए। सिमिलरली यहाँ पे लिख देंगे ए बाई बी प्लस में सी बाई डी प्लस में ई बाई एफ। यहाँ पे क्या करेंगे, फर्स्ट टू नंबर्स पे ब्रेसेज, यहाँ पे लास्ट टू नंबर पे। कोई भी आप rational number का एग्जांपल लेके चेक करेंगे तो क्या left hand side equal to right hand side आती है, तो यहाँ पे हम देखेंगे कि एडिशन के अंदर इक्वल आ जाएगी और एडिशन पे हम एसोसिएटिव प्रॉपर्टी को यूज कर सकते हैं। सिमिलरली बात करेंगे हम सब्ट्रैक्शन की, क्या हम सब्ट्रैक्शन पे इसको यूज कर पाएंगे? तो मतलब क्या होगा, ए बाई बी माइनस में C by D minus E by F is equal to किसके होगा, ए बाई बी माइनस में सी बाई डी माइनस में ई बाई एफ। इन पे लास्ट वालों पे क्या करेंगे, ब्रेसेज। यहाँ पे अगर आप एग्जाम्पल लेके चेक करते हैं ना, तो यहाँ पे नोट इक्वल टू आ जाएगा, इक्वल नहीं आएंगे। तो इसका मतलब यहाँ पे एसोसिएटिव प्रॉपर्टी सब्ट्रैक्शन पे अप्लाई नहीं हो पाएगी हमारी। अब बात करते हैं मल्टीप्लाई की। मल्टीप्लाई के अंदर क्या होगा हमारा, A by B multiply C by D multiply E by F equal to A by B multiply C by D multiply E by F. मतलब टू नंबर पे ब्रेसेज, यहाँ पे लास्ट वाले टू नंबर पे। तो यहाँ पे अगर हम चेक करेंगे तो यहाँ पे क्या होगी, हमारी एसोसिएटिव प्रॉपर्टी यूज हो जाएगी। लास्ट देखते हैं हम डिवीजन पे। आप ये एग्जाम्पल लेके चेक जरूर करके देखना एक बार, आपको क्लियर हो जाएगी। तो A by B divide by C by D divide by E by F, क्या इक्वल आता है हमारा, A by B divide by C by D और divide by E by F. Oh sorry, यहाँ पे ब्रेसेज यूज करेंगे इसकी। तो यहाँ पे हमने चेक करना है क्या ये डिवीजन पे अप्लाई होता है। तो अगर इसमें चेक करेंगे तो ये नॉट इक्वल टू आएगा, तो यहाँ पे डिवीजन में भी यूज नहीं कर पाएंगे। तो जैसे हमने पिछले उस प्रॉपर्टी में किया था, अपनी कम्यूटेटिव प्रॉपर्टी थी जो एडिशन और मल्टीप्लाई पे एप्लीकेबल थी, सेम एसोसिएटिव प्रॉपर्टी भी किस पे एप्लीकेबल होती है, एडिशन और मल्टीप्लाई पे, सब्ट्रैक्शन और डिवीजन पे एप्लीकेबल नहीं होती है। अब लास्ट प्रॉपर्टी देखते हैं अपनी फोर्थ प्रॉपर्टी, डिस्ट्रीब्यूटिव प्रॉपर्टी। सबसे पहले देखते हैं डिस्ट्रीब्यूटिव प्रॉपर्टी होती क्या है। जैसे मान लिया कोई नंबर है ए, उसकी मल्टीप्लाई कर दी हमने किससे, बी प्लस सी से, तो इसको हम कैसे राइट डाउन कर सकते हैं, ए मल्टीप्लाई बी, बीच में साइन किसका है, प्लस का, ए मल्टीप्लाई सी, इस तरीके से। तो सिमिलरली ये क्या करना है हमें, रैशनल नंबर्स पे अप्लाई करनी है, जैसे A by B into C by D plus में ई बाई एफ। तो इसको कैसे लिख सकते हैं हम, A by B multiply C by D, A by B multiply C by D, बीच में साइन किसका है, प्लस का, तो A by B multiply E by F, A by B multiply E by F. अब इसका एग्जाम्पल लेके दिखाता हूं मैं एक छोटा सा। जैसे मान लिया यहाँ पे ऐसे हो two into five plus three, ठीक है, तो यहाँ पे अगर इसको मल्टीप्लाई करना हो, या फिर एग्जाम्पल हो जैसे two into x plus y multiply करना हो, तो कैसे लिखते हैं इसको, two multiply x plus two multiply y, इसी तरीके से तो लिखा जाता है। तो यहाँ पे भी इसी चीज को यूज किया है, इसको कहते हैं हम डिस्ट्रीब्यूटिव प्रॉपर्टी, ठीक है। सिमिलरली हम सब्ट्रैक्शन पे भी यूज करके देख सकते हैं, A by B C by D minus में ई बाई एफ, तो ये किसके इक्वल हो जाएगा, A by B multiply C by D, बीच में साइन किसका आ जाएगा, माइनस का, तो A by B multiply E by F. ये होती है हमारी डिस्ट्रीब्यूटिव प्रॉपर्टी। I hope ये चीज़ भी आपको अच्छे से क्लियर हो गई है। अब दो तीन चीज़ें और हैं हमारी, वो सीख लेते हैं। जब से सबसे पहले सबसे पहले देखेंगे एडिटिव इनवर्स क्या होता है। क्वेश्चंस आएंगे हमारे चैप्टर्स के अंदर, वहां पे एडिटिव इनवर्स निकालना होगा आपको। तो यहाँ पे देख लेते हैं एडिटिव इनवर्स होता क्या है। एडिटिव इनवर्स को भी हम क्या करेंगे, अपने rational number पे चेक करेंगे। मान लिया हमारे पास कोई rational number है, rational number वो क्या है, पी बाय क्यू, ठीक है। तो एडिटिव इनवर्स में क्या करते हैं हम, जो अगर मान मान लिया हमारा rational number पॉजिटिव हो तो उसको क्या लिख देंगे, इसका एडिटिव इनवर्स जो हो जाएगा वो क्या हो जाएगा, माइनस का पी बाय क्यू, ठीक है। अगर मान लिया हमें rational number minus P by Q given हो तो उसका एडिटिव इनवर्स क्या हो जाएगा हमारा, माइनस माइनस प्लस हो जाएगा, तो P by Q. Means positive हो तो नेगेटिव बना दो, नेगेटिव हो तो पॉजिटिव बना दो। तो ये हो जाते हैं हमारे एडिटिव इनवर्स, ठीक है, आपको पता लग गया है। अब इसके अंदर एक प्रॉपर्टी आती है, अगर हम किसी rational number को उसके एडिटिव इनवर्स में ऐड करते हैं, तो rational number क्या था, पी बाई क्यू, इसमें ऐड करें तो ये क्या हो जाएगा, माइनस का पी बाई क्यू, तो इनकी वैल्यू हमेशा किसके इक्वल आएगी, जीरो के इक्वल आएगी। ये होता है हमारा एडिटिव इनवर्स। नेक्स्ट देखते हैं मल्टीप्लिकेटिव इनवर्स क्या होता है।
अब मल्टीप्लिकेटिव इनवर्स को भी किस पे चेक करेंगे, rational number पे। जैसे मान लिया ये हमारा rational number है कोई, rational number is equal to क्या है, पी बाय क्यू। तो अगर इसका मल्टीप्लिकेटिव इनवर्स हमने फाइंड आउट करना है तो इसका क्या करेंगे, रेसिप्रोकल। रेसिप्रोकल कैसे करते हैं, वन अपॉन में पी बाय क्यू। तो इसको क्या करेंगे, डिनोमिनेटर ऊपर आएगा तो क्या हो जाएगा ये क्यू बाय पी, मतलब पी बाय क्यू है तो उसको क्यू बाय पी बना देंगे, ये हो जाएगा हमारा मल्टीप्लिकेटिव इनवर्स। मतलब न्यूमरेटर को डिनोमिनेटर बना दो, डिनोमिनेटर को न्यूमरेटर बना दो, तो वो हो जाएगा मल्टीप्लिकेटिव इनवर्स। जैसे एग्जांपल के तौर पे यहाँ पे लेते हैं टू बाई थ्री है, तो इसका मल्टीप्लिकेटिव इनवर्स क्या हो जाएगा, थ्री बाई टू। ठीक है, अब यहाँ पे एक बात आती है, अगर हम rational number को और उसके मल्टीप्लिकेटिव इनवर्स को अगर मल्टीप्लाई करते हैं, p by q multiply q by p करें तो वैल्यू क्या आएगी हमारी, वन के इक्वल आएगी। ये प्रॉपर्टी होती है मल्टीप्लिकेटिव इनवर्स की। I hope ये अच्छे से आपको पता चल गया होगा मल्टीप्लिकेटिव इनवर्स क्या होता है। अब एक दो चीजें रह गई हमारी, rational number को रिप्रेजेंट करना लाइन के ऊपर और एक rational number find out करना between any two rational number. तो सबसे पहले देखते हैं अपनी रिप्रेजेंटेशन। अब यहाँ पे मान लिया कोई भी आपको rational number गिवन है p by q is equal to क्या है, थ्री बाई फाइव, और आपको बोल दिया जाए कि इस नंबर को आप नंबर लाइन के ऊपर रिप्रेजेंट करके दिखाइए, तो कैसे करते हैं। हमारी नंबर लाइन ये होती है, इस पे वैल्यू क्या होती है zero one two three four. Left hand side क्या होगी, minus one minus two minus three, इस तरीके से अप टू सोन। सोन का मतलब इन्फिनिटी तक कोई भी वैल्यू हो सकती है। अब यहाँ पे सबसे पहले क्या करेंगे, थ्री बाय फाइव है तो थ्री को फाइव से डिवाइड कर लो। थ्री को अगर फाइव से डिवाइड करते हैं तो यहाँ पे नहीं जा रहा है तो यहाँ पे क्या लगा देंगे, जीरो पॉइंट, फिर जीरो लेंगे तो फाइव सिक्स जा थर्टी, तो यहाँ पे वैल्यू क्या आ गई पॉइंट सिक्स। अब पॉइंट सिक्स कहाँ पे लाई करेगी, पहली तो पॉजिटिव वैल्यू है मतलब जीरो से राइट हैंड साइड आएगी। पॉइंट सिक्स का मतलब क्या है, जीरो और वन के बीच में होगी कहीं पे, ये क्या होगी पॉइंट सिक्स। अब इसको एग्जैक्टली नंबर लाइन पे कैसे ड्रॉ करना है वो देखते हैं। अब ये मान लिया क्या है हमारी दोबारा नंबर लाइन, हमने पता कर लिया जीरो और वन के बीच में आएगा। ये क्या हो गया मान लिया जीरो, ये हो गया वन, आगे क्या चलेगा टू, इस तरफ क्या चलेगा माइनस वन माइनस टू। तो वैल्यू जो आएगी इसके बीच में आएगी। ठीक है, अब करना क्या है, डिनोमिनेटर देखो, डिनोमिनेटर में वैल्यू क्या है फाइव, तो यहाँ पे क्या करना है हमने जीरो से वन के बीच में मार्क लगा देंगे वन टू थ्री फोर, इससे एक लेस मार्क लगाएंगे। यहाँ पे हमने मार्क लगा दिए। अब देखो यहाँ पे क्या है, जीरो के बाद क्या आएगा, ये मान लिया क्या है वन बाय फाइव, ये टू बाय फाइव, ये थ्री बाय फाइव, ये फोर बाय फाइव और ये क्या होगा five by five. Five by five मतलब वन। हमें चाहिए क्या है थ्री बाई फाइव, तो थ्री बाई फाइव कहाँ पे है हमारा ये, तो यहाँ पे क्या हो जाएगा हमारा थ्री बाई फाइव। ये रिप्रेजेंटेशन होगी हमारी on a number line. I hope ये चीज़ आपको अच्छे से पता चल गई है कि इस तरीके से करेंगे। अब चेक करते हैं हम अपना लास्ट टॉपिक इस चैप्टर का introduction में। यहाँ पे क्या देखना है हमने, rational number between two rational numbers. अब यहाँ पे क्या आता है, हमें दो रेशनल नंबर्स गिवन मिल जाते हैं और कहते हैं कि इनके बीच के रेशनल नंबर्स फाइंड आउट करो। Five rational number find out करो, टेन करो, टू करो, कुछ भी आ जाता है। अब जैसे मान लिया मैं आपको वैल्यू दे दूँ वन टू फाइव, इनके बीच के नंबर्स बताओ हमें इंटीजर वैल्यू, तो क्या लिख देंगे, टू हो गया सर, थ्री हो गया, फोर हो गया, इजीली फाइंड आउट कर ली। अब अगर मान लिया मैं एग्जाम्पल देता हूँ एक कि माइनस का two by five and one by two, इनके बीच के rational number find out करके दिखाओ। तो इनका बिल्कुल Easy method मैं आपको बताऊंगा किस तरीके से करना है। तो यहाँ पे देखो सबसे पहले क्या है, माइनस का टू बाई फाइव और यहाँ पे क्या है वन बाई टू। इनके डिनोमिनेटर पे चलो, मेन मतलब होता है हमारा जो डिनोमिनेटर होता है ना इनका, उनको इक्वल बनाना होता है हमें डिनोमिनेटर को। तो डिनोमिनेटर को इक्वल कैसे बनाते हैं हम, यहाँ पे फाइव है, यहाँ पे टू है, तो इसके डिनोमिनेटर को यहाँ पे मल्टीप्लाई कर देंगे, इसके डिनोमिनेटर को इनके इनसे मल्टीप्लाई कर देंगे। जैसे ये टू है तो इसको टू से मल्टीप्लाई और टू से ही डिवाइड। यहाँ पे फाइव था, इसको फाइव से मल्टीप्लाई, इसको फाइव से डिवाइड। तो यहाँ पे क्या आ गया, माइनस टू टू जा माइनस का फोर अपॉन में फाइव टू जा टेन। यहाँ पे क्या आ गया, फाइव वन जा फाइव अपॉन में फाइव टू जा टेन। अब ये क्या है, माइनस का फोर, ये है प्लस का फाइव, इनके बीच में वैल्यूज क्या आएंगी, माइनस फोर से लेके फाइव तक, minus four, minus three, minus two, minus one, zero, one, two, three, four, five, ये सारी वैल्यूज होगी। तो यहाँ से कैसे बना देंगे हम, माइनस फोर बाई टेन से लेके क्या क्या बन जाएंगे, माइनस का थ्री बाई टेन, माइनस का two by ten, minus one by ten, zero, one by ten, two by ten, three by ten, four by ten और फाइव बाई टेन। तो ये जो वैल्यूज आ गई वो क्या आ गई, rational number between minus four by ten और फाइव बाई टेन। ठीक है, इसका मतलब क्या है, माइनस टू बाई फाइव और वन बाई टू के बीच के ये सारे के सारे क्या होंगे, rational number होंगे। इस तरीके से क्या करेंगे हम, रेशनल नंबर्स को फाइंड आउट कर लेंगे between any two rational numbers. I hope आपको introduction अच्छे से क्लियर हुआ है। कहीं पे कोई डाउट आता है तो मुझे कमेंट करें, अदरवाइज नेक्स्ट वीडियो में देखेंगे अपनी exercise 1.1। Thank you students for your love and support. इस चैनल को सब्सक्राइब करें, अपने क्लासमेट्स को जरूर शेयर करें। Thanks students.